कहाँ पे यूज़ करते हैं हम should का? सजेशंस देने के लिए। जब भी आप किसी को कोई सजेशन देते हो कि आपको ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है, या फिर सजेशन मांगते हो कि मुझे ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो वहाँ पे हम should का यूज़ करते हैं। आपको वहाँ जाना चाहिए, ठीक है, आपको रूल्स फॉलो करने चाहिए, आपको बड़ों की रिक्वे जो है रिस्पेक्ट करनी चाहिए, ठीक है। और क्या हो सकता है, आपको ये कार खरीद लेनी चाहिए, ये मोबाइल खरीद लेना चाहिए। वहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, किसी को एडवाइस दे रहे हैं, सामने वाले को सजेशन को वो माने ना माने डजेंट मैटर, जर्नल जो एडवाइस होगी आप सामने वाले को बोलोगे और एंड में चाहिए लगा होगा, तो उस सिचुएशन में हम क्या यूज़ करते हैं, should का। ये हम प्रेजेंट के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। अभी के लिए आप एडवाइस दे रहे हो कि आपको ऐसा करना चाहिए। नोट करो रूल, सबसे पहले सब्जेक्ट आ जाएगा, उसके बाद should आ जाएगा, फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आ जाएगी, फिर ऑब्जेक्ट, फिर एक्स्ट्रा पार्ट। आपका सब्जेक्ट सिंगुलर हो प्लूरल हो डजेंट मैटर, सबके साथ should ही आएगा और should के साथ फर्स्ट फॉर्म आएगी। Clear? Have you noted down? चलो गुड।
ने कह दिया कि देखो।
एग्जाम्पल लोगों को स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, तो क्या लोग मान लेते हैं? नहीं मानते ना। वो सिर्फ एक जनरल एडवाइस होती है कि आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, आपको क्विट कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। पर डिपेंड करता है लोगों पर, वो छोड़े नहीं, ठीक है, क्योंकि वो सिर्फ एक सजेशन है, उसके लिए कोई फाइन नहीं है, उसके लिए कोई पनिशमेंट नहीं है। क्लियर? तो उस सेंस में हम क्या यूज़ करेंगे, should का। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो, आपको ये काम करना चाहिए। कोई भी काम है, आप सामने वाले को सजेशन दे रहे हो कि आपको ये काम करना चाहिए, तो क्या आ जाएगा, you should do this work, you should do this work. Clear? समझ में आ रहा है ना guys? Very good. You should do exercise daily या every day. Very nice, good. You should do your work on time, you should complete your work on time, you should attend the classes. Mm-hmm. What? Okay, very good. आप बता भी सकते हो, no problem. Clear guys? Clear है ना? समझ में आया? Where do we use should? Present के लिए यूज़ करेंगे, प्रेजेंट में सजेशन देने के लिए। क्लियर? आपको ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, वहाँ जाना चाहिए, आपको रूल्स फॉलो करने चाहिए, आपको मीटिंग अटेंड करनी चाहिए, आपको इंग्लिश बोलनी चाहिए, आपको इंग्लिश सीखनी चाहिए, है ना, आपको मीटिंग अरेंज करनी चाहिए, पार्टी देनी चाहिए, बड़ों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, बच्चों से पोलाइटली बात करनी चाहिए। ये सारे क्या हैं, should के सेंटेंसेस, जहाँ पे आप सामने वाले को क्या कर रहे हो, जनरल सजेशन दे रहे हो।
आपको क्लास में चुप रहना चाहिए, तो एक जनरल ड्यूटी है, एक ऑब्लिगेशन है। You should keep quiet in the class. ठीक है, आपको लाइब्रेरी में चुप रहना चाहिए। You should keep quiet in the library. तो ये सारी क्या हैं आपकी ड्यूटीज़, आपकी ऑब्लिगेशन के सेंटेंसेस के अंडर आती हैं। Clear? Fine guys, same rule है, सेम ही जो है, बस सिर्फ कंडीशन डिफरेंट है, इसको अलग कैटेगरी बना दिया गया है, डिफरेंस इसमें कुछ भी नहीं है, रूल भी वही है, पहचान भी वही है।